जैसा कि आप सभी लोगों ने आज देखा होगा कि बताया जा रहा है कि जो railway के द्वारा, यानी कह सकते हो railway भर्ती बोर्ड के द्वारा ALP की जनवरी को वैकेंसी, यानी कि जो तो आई चुकी है, वैसे आप लोग जान ही रहे हो नोटिफिकेशन, ठीक है। टेक्नीशियन के लिए अप्रैल में और एनटीपीसी का जून और ग्रुप डी का अक्टूबर। और ये इसी साल के लिए नहीं, ये हर साल ऐसे ही अब आया करेगा, यानी कि हर जनवरी को कह सकते हो alp की वैकेंसी आ जाया करेंगी और टेक्नीशियन की अप्रैल को आ जाया करेंगी और ये जून में एनटीपीसी की और ग्रुप डी की अक्टूबर को, ठीक है। देखो, देखने में तो बहुत अच्छा लग रहा है कि ऐसा होगा तो उससे बढ़िया फिर मौका क्या हो सकता है। अब मैं इसकी रियलिटी बताता हूँ, अगर ये सही है तो कैसे सही हो सकता है, अगर नहीं है तो क्या है, चुनावी स्टंट तो नहीं है कहीं। तो देखिए, जैसे कि अगर आप देखेंगे, अगर पहले अगर ये ऐसा पैटर्न होता है तो भले ही कम वैकेंसी आए लेकिन बहुत अच्छा रहेगा। कैसे देखो, जैसे हमने माना ALP में है, ठीक है, लगभग पाँच हजार के समथिंग वैकेंसी है, ठीक, पाँच हजार के समथिंग वैकेंसी आ रही है, ठीक है। अब टेक्नीशियन में भी ऐसी कुछ आज हम मान के चले पाँच दस हजार इसमें भी आ जाएंगी, ठीक है। एनटीपीसी में पाँच दस हजार, इसमें मान सकते बीस हजार, बाईस हजार, पच्चीस हजार, हम कम मान के चल रहे हैं क्योंकि हर साल अब वैकेंसी निकालनी है। जैसे कि अश्विनी वैष्णव ने कहा है कि अब हम हर साल वैकेंसी निकालेंगे, जिससे होगा क्या, अभी तक क्या होता था, चार से पाँच साल का गैप हो जाता था, इसमें जो इस बीच में जो कई सारे लोग ऐसे होते तो उन्हें फिर मौका नहीं मिल पाता था। अब इसमें क्या होगा, हर किसी को मौका मिल पाएगा। तो देखो, अब हम ये कहेंगे कि ये चीज ज्यादा अच्छी है, क्यों? ये बार बार वैकेंसी हर साल आएगी तो कई बार जैसे होता है कि हम कई बार थोड़ा सा चूक जाते हैं तो हमें फिर से एक बार मौका मिल जाता है, या हम तैयारी कर रहे हैं तो हमें लगता है कि हाँ चलो अभी ये तैयारी कर रहे हैं तो आगे भी काम आ जाएगी, अभी आगे ये एग्जाम बना हुआ है, अभी इसी साल में ही चार एग्जाम बने हुए हैं, ठीक है, अगर इसी चार इस साल भी नहीं हुआ तो अगले साल चार एग्जाम फिर मिलेंगे मौका। इस तरीके हमें कई सारी चीजें होती हैं। और वैसे क्या होता है, ये वैकेंसी खत्म, पता ही नहीं लगता अब कब वैकेंसी आएगी, क्या होगा। इसलिए देखो, हम लोगों ने मांग भी यही की थी कि हर साल वैकेंसी लाओ, डेट लाओ, कैलेंडर लाओ, सारी चीजें करो, एसएससी में हो जाता है, इसमें क्यों नहीं हो रहा है। तो मैं आपको बता देता हूं, जैसे ये बात है जो, तो मैं आपको बता दूं, ये देखिए 99 परसेंट, 99% सही है, यानी कि अब वैकेंसी टाइम पे आएंगी। क्यों आएंगी, देखिए ये एक railway मिनिस्टर के द्वारा ऐसी बात कही गई है, ठीक है, और कॉन्फ्रेंस में कहा गया, मीटिंग में कहा गया है, और ये सही बात है, ये हर साल एक लिमिटेड वैकेंसी निकालेंगे, इसलिए ये लोग दे भी पाएंगे, ठीक है। अगर ये वहीं पे एक साथ कर देते, ALP में बीस हजार तीस हजार कर देते, ऐसी एनटीपीसी में चार तीस पैंतीस हजार कर देते, जो भी जैसा लगता इस तरीके से करते तो, तो पॉसिबल नहीं था। इससे होगा क्या, तो सरकार को हर साल कराने से क्या होगा, तो बच्चों को तो फायदा है ही, सरकार को ये फायदा हो जाएगा कि एक तो इनके कहने का ये हो जाएगा कि देखो हर साल वैकेंसी आ रही है, हर साल नहीं हर महीने कह सकते हो दूसरे तीसरे महीने में वैकेंसी, नई वैकेंसी देखने को आपको मिलेगी, तो सरकार को कहने का ये हो गया। दूसरी, आप फॉर्म भरोगे लगभग पाँच सौ रुपए दोगे उनको, दोगे ना, पाँच फॉर्म में आप लगभग पाँच फॉर्म भरोगे, जनरल में जैसे मान के चल रहे तो ढाई हज़ार रुपए दे दोगे उनको, ठीक है। अगर नॉर्मल फ़ीस जैसी रही वैसी रहती है, ढाई हज़ार आप हर साल में फ़ीस दोगे, ठीक है। ढाई हज़ार में railway में आप जानते हो कितनी संख्या में फॉर्म भरे जाते हैं। हम मान के चलते हैं सिर्फ़ एवरेज लेके चलते हैं, देखो ग्रुप डी में करोड़ों लोग फॉर्म भर देते हैं, हम सिर्फ़ एवरेज लेके चलते हैं चालीस लाख लोग, ठीक है ना, चालीस लाख लोग लेके चलते हैं, ठीक है, चालीस लाख, चालीस लाख लोग लेके चलते हैं, तो कितना हो जाएगा देखो, चार पंच बीस, दो और हो जाएगा, ठीक है, और आठ और दो दस, यानी इकाई ढाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़ दस करोड़ और अरब दस अरब, अगर हमने सही जोड़ा होगा तो ऐसे ही कुछ समथिंग बन रहा है, ठीक है। अरबों रुपए की आमदनी होगी इससे। ये ना सोचो कि उनको कुछ नुकसान हो रहा है, मान सकते खर्चा भी होता है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन काफी फायदा इससे उनको हो जाएगा। और कह सकते हो तो उन्हें वैकेंसी भी उनकी निकलती रहेगी, उन कह सकते हो उनके कोई उन्हें कोई लॉस नहीं है इससे, उन्हें वैकेंसी तो देनी होती, वो जो पाँच साल में देते थे अब वो <clears throat> तोड़ तोड़ के देंगे, ठीक है, एक साथ कराने में देने में सारी चीजें बहुत दिक्कत होती थी, तो इसलिए ये वैकेंसी तो मानो बिल्कुल 99% होगा ऐसा कि अब हर समय टाइम टाइम पे वैकेंसी आपकी आएँगी। इसलिए आपको करना क्या है, आपको तैयारी अच्छे से करते रहनी है। तैयारी के लिए देखिए क्या है, आप करिए जो भी बढ़िया से पढ़ते रहिए, और हम देखो आपको नोट्स वगैरह जो टेलीग्राम में भेजते हैं, नोट्स पढ़ते रहिए, फ्री ऑफ कॉस्ट हम आपको Mitexa टेलीग्राम में शेयर कर देते हैं, तो Mitexa टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। और कोई भी एग्जाम होता है रिव्यू हम करते ही हैं, जैसे अभी आपका जो भी ये ALP का जब भी एग्जाम होगा तो हम उसमें रिव्यू करेंगे, आपको बताएँ किस तरीके से क्वेश्चन पूछेंगे क्या है। जितने भी एग्जाम होंगे सारे ऑनलाइन होंगे, तो हम ऑनलाइन सब आपको एनालाइज करके बताएँ किस तरीके से क्या लेवल आ रहा है पेपर का, किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, सारी चीजें बताएँगे। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और मेरे जो पहले वीडियो डले हुए हैं वो भी देख लीजिए कि किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। और भी कोई अपडेट होती तो हम आपको समय समय बताते रहेंगे। तब तक के लिए सब लोग पढ़ते रहें, सभी लोग all the best, thank you, जय हिंद, जय भारत।